भाई आपको OnePlus Nord series तो याद ही होगा, कैसे न याद होगा भाई इस series के अंदर हमें कितने धमाकेदार smartphones देखने को मिले थे OnePlus Nord, OnePlus Nord 2 और OnePlus Nord 2T देखने को मिले था और भी आपको इसका successor OnePlus Nord 3C regarding इसके जो leaks, specifications, price point कब लोन चुगा इसके बारे हमें सामने information लिख हो गया आचुगी, तो आज हम इस video इसके बारे में बात करने बाले बात के बात के बारे में, यहाँ पे हमें 6.7 इंच की एक full HD plus 120Hz रिप्रेसर अरत में एक AMOLED पैनल देखने को मिलने वाला है, यहाँ पे हमें HDR10 का support, Wideband L1 certified भी देखने को मिल जाएगा बात के बारे में, यहाँ पे हम MediaTek Diamond City 9000 अलो प्रोसेसर, Office 3.9 की Showage Type, LPDR5 की RAM Type भी देखने को मिल जाएगा बात के बारे में, यहाँ पे हमें back में quad camera setup, 50.000 में चैमरा, 8.000 का ultra wide angle और 2.000 मेगा फिसल का बहुत ही मातुक्ट माइक्रो और depth sensor देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे हमें 60 में सल का selfie camera भी देखने को मिल जाएगा बात के यहाँ पे हमें out of the box Android 13 और इनका oxygen OS 13 के साथ में run करता होगा देखने को मिल जाएगा और इनका oxygen OS बढ़िया है, कोई फालतोक airs नहीं, कोई फालतोक blue twares देखने को यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिलेगा बात के sensors के बारे में, तो यहाँ पे हमें इंडिस प्ले finger print sensor, face unlock support, USB tab C cup port, यहाँ पे हमें कोई भी 3.5 ओम जी एक ओला गढ़्धा देखने को नहीं मिलेगा और यहाँ पे हमें dual SIM card का support भी देखने को मिल जाएगा और और अले सरी specs देखने को मिलने वाली है, बात के जितों यह कब launch गा तो यह ऐसी लिक्स है कि हमें June, July में globally launch होते भी देखने को मिलने वाला है तो उससे एक मेहने के बाद में हमें इंडिया में भी launch होते भी देखने को मिल जाएगा तो चरीकास अगरा आप वीडियो पसंद आए तो हमारे चल को सब्सक्राइब करें और उसको जुब्बेल आइकन है उससे भी दबाद सब्सक्राइटिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए